मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों न कोई सातियों आज वही दिस से दोहराया जा रहा है जो 5500 साल पहले और 525 साल पहले ये मीरा बाई का जन्म महुत सब यहां पर मनाया जा रहा है ब्रजरज उतसब 2023 में मैं मनोज बैसनव संपूर प्रिश दरजन की तरब से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ इस मेले में आखिर ऐसा क्या है क्यों नरिंद्र मोदी जी इस मेले को देखने के लिए आ रहे हैं ऐसा क्या है ब्रज की रज में और ब्रज के मेले में जो ब्रजरज उत्सब मनाया जा रहा है और नरेंद्र मोदी जी स्वेम आकर इस मीरावाई के उत्सब को देखेंगे तो इसी की चर्चा हम करते हैं कैसे मीरावाई का जो चरित्र है वो हम आपको इस वीडियो के माद्यम से बताएंगे क्यों नरेंद्र मोदी जी और योगी जी और उनके समस्त्र जितने भी पारसद गण हैं वो इस मेले में आ रहे हैं और तेज तारीक को आ रहे हैं तो ये हैं मीरावाई जी और इनका पांसो पचीस मा जन्म महुत्सब मनाया जा रहा है जो के अपने आप में बहुत ही अद्व आप इस संपूर मेले को देखें और हम आपको सुनाते हैं मीरावाई के चरित्र कुवाई बहुत ही सुन्दर जलकियां तो आप इस वीडियो को अंतर तक देखें क्योंकि मीरावाई जी का जो प्रसंग है वो बहुत ही अद्वत है मीरावाई जी बहुत ही जोटी उम्र की जब थी तो एक बार एक साधू के पास में उन्होंने एक मूर्ती दिखाई दी जब उनको मूर्ती दिखाई दी तो वो मूर्ती मीराजी को बहुत पसंद आई और बहुत रोई मीराजी और जब मीराजी बहुत रोई तो उस साधू ने वो मूर्ती मीराजी को नहीं दी और व जो मीरा भाई की दादी थी उनसे दादी मीरा भाई कहती है दादी से कि ये क्या हो रहा है तो उन्होंने बताया कि ये बरात आ रही है साधी हो रही है तो मीरा भाई ने पूछा कि मेरी साधी किसे होगी तो उन्होंने का तुमारी साधी गिरधर गोपाल से होगी और उनका ज जो मीरा थी वो समझ गई के मेरे तो गिरधर जो गोपाल है श्री क्रिष्ण जी है उनसे मेरी साधी होगी और वो चल दी और उस साधू को ढूनने लगी लेकिन वो साधू कहीं नहीं मिला अब मीरा वाई की जो हालत थी बहुत जादा खराब होने लगी वो इंतिजार करने ल पास में है इसे तुम जिसकी ये अमानत है उसको दे आओ तब वो साधू जी मेवाड आए और मीरा जी के पैरों में पढ़ गए और बोला कि सेवा हमने की और मेवा तुमने ली ये अपनी अमानत संभारो तब से उस मूर्ती को स्री क्रिष्ण जी की जो अद्बुत प्रत् ही उसको मीरा जी ने गले लगा के अपने साथ में ही रखा और हमेशा अपने साथ में रख दी तब उनकी उम्र हुई साधी की उम्र हुई तो उन्होंने क्या किया कि गिरधर गोपाल जो उनकी स्री क्रिष्ण जी की प्रत्मा थी उसको अपने भाजू में छुपा लिया औ और जब उनके फेरे हुए सब कुछ हुआ तो उनके फेरों के साथ में ही स्री कृष्णे जी की जो साधी थी वो स्विकार कर ली मीरा भाई ने के स्री कृष्णे के साथ में मेरी साधी हो गई तब यहां मेवार में जो वहां के राणा और महराज थे उन्होंने साधी के बाद मेवार में पहुँचे और मेवार में पहुचने के बाद जब साथ ससुर उनको जो बहुएं आती हैं नई तो उनको देवी के मंदर में लेके जाते हैं या जो उनके बुजर्ग होते हैं पू देवी के मंदर में लेके गए तो शास ने उनकी द्याओराणी ने जठानी ने सबने कहा के सर को जुखाओ देवीमा आसरवाद देंगी देवीमा हमें संपत्त्ती देंगी देवीमा हम पने किरपा करेंगी इनके सामने सर जुकाओ तब उन्होंने मीरा भाई ने कहा कि मैं सर नहीं जुकाओंगी क्योंकि मेरे तो गिरधर गोपाल हैं दूसरों न कोई मैं किसी दूसरे के सामने अपने सर को नहीं चुखा सकती हूँ तब तो एक दम से सास ननद सब को एक दम करेंट लगा उनके पैरों के नीचे से जमीन फिसल गई कि ये बहू है कि क्या है ये हमारी बात को अभी भी नहीं मान रही है तो आगे चल के ये क्या करेगी क्या ये तुम्हें कुछ अपना चमतकर दिखाते हैं तो मीरा वाई ने कहे दिया कि आज से आप अगर दर्सन करना चाहते हैं तो आपको भी ये दर्सन देंगे लेकिन मेरा और तुम्हारा कोई संबंद नहीं रहेगा किसी भी तरीके का सम्मंद नहीं रहेगा और आपको दर्सन में आपको करा दूंगी तो स्री कृष्णे जी ने प्रगट होकर राना जी को दर्सन किये जैसे ही राना जी ने दर्सन किये तो उन्होंने अपने प्राण त्याग दिये और जैसे ही राणा जी ने अपने प्राण थ्यागे चारों तरफ बहुत ही हाहाकार हो गया चीखारे होने लगी ये तो कल मुहीं आ गई ये तो ऐसी आई आके हमारे बेटे को खा गई और ये और बहुत ज़्यादा हाहाकार हुआ जब हाहाकार हुआ तो मीरा वाई जी ने उसी इस्थान पर रही और उनकी जगे पर दूसरे जो राजा थे विक्रम राजा वहां पर बने और बिक्रम राजा बड़े ही कूर राजा थे बड़े ही उनकी अंदर दया नाम की तो कोई चीज ही नहीं थी तो होता क्या है कि उनको मीरा वाई जी को एक इस्थान दे देते हैं वो कि यहां महलों में यहां पर मीरा वाई नहीं रह सकती हैं क्योंकि मीरा वाई क्या करती हैं कि क्रिश्न जी के साथ में सादू और संतों को बला लेती हैं और वो सादू और संतों के साथ में कीरतन करती है अब जो नित्य होता है वो सब के सामने ही होता है नित्य छुपके नहीं हो सकता है गाया छुपके जा सकता है पढ़ा छुपके जा सकता है लेकिन नित्य तो सब के सामने ही होता है और नित्य उजागर हो जाता है तो राजा बिक्रमा बिक्रम ने मीरा जी को घर से बाहर निका कि वहां पर एक भूतिया मकान था जैसे भूतिया महल होते हैं वही भूतिया महल थे जिसमें अनेकों मेबार के जो राजा थे वो खतम हो जाते तो उसी भूतिया महल में वो रहते तो वहां पर भेज दिया मीरा भाई को जब मीरा भाई को वहां भेजा तो बड़ा ही और अपने गिर्दर गोपाल को लेकर वहीं पर पहुंच गई और जब मीरा जी ने वहां पर छिड़काब किया और बाल गोपाल स्री क्रिशन जी की वहां पर सेबा की तो सभी पूरबज मीरा जी को बड़ा ही आसिरवाद देखे गए और तब उन्होंने वहां पर की जो अबाज थी वो उसके महलों तक पहुंचने लगी अब उसने क्या किया कि मीरा बाई के लिए एक हलाहल बिस भेज दिया और वो इतना हलाहल बिस था कि जैसे ही अगर कोई उसे सूंग भी ले तो तरंत ही खतम हो जाए तो पंडितों के माध्यम से उसने बताया कि ये चरनामरत है और चरनामरत उन्होंने मीरा जी ने ले लिया चांदी के पात्र में था अब मीरा जी को तो पहले ही पता चले गई कि ये बिस है लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे भगवन स्री कृष्ण जी आज आए हैं इस रूप में तो इसी रूप में सही मैं इनको सीकार कर ले से ज्जाग नकल गए शुरी क्रिश्न की प्रित्मा द्वारका धीश कर मुंवे से ज्जाग निकल गए और जो प्रित्मा मीरा-जी के पास थी वह पूरी की प्साइब बच गई लेकिन और अब तो अक्रण राजा इस समय पर था और वो भी भेस बदल के मेरा जी से मिलने के लिए आया तानसेन के साथ में और तानसेन और मीरा भाई की जो मुलाकत थी वो पहले भी हो चुकी थी तब उस राजा ने जो यह मुगल का बातसा था उसने एक हार दिया, तो मना कर दिया तब गुपत चरों ने बताया कि यहां पर मुगलों का राजा आया है और मुगल की राजा से यह जो हार देके गया है तो राजा बिकरम ने बड़ा ही कड़ा पहरा लगवा दिया चारों तरब से अब तो मीरा भाई जी की जो हालत थी बहुत खराब हो गई क्योंकि कोई भी सादू संत मीरा जी से मिलने के लिए नहीं आ पा रहा था बजन कीरतन नहीं हो आ रहा था और पहुत ही ज़्यादा मीरा जी की हालत खराब होने लगी अब मीरा जी की इतनी ज़्यादा हालत खराब हो गई कि तीम दिन हो गए बिना खाए पिये कुछ भी नहीं खाया कुछ भी नहीं पिया तो मीरा जी की जो दासी थी वो बोली कि आपने कुछ तीम दिन से खाया नहीं है कुछ पिया नहीं है तुम तीम दिन से सोई नहीं हो थोड़ी देर तुम सो जाओ तो थोड़ा आराम आपको मिल जाएगा तब मीरा जी ने कहा कि मैं आराम किस लिए करूँ तो जो राजा बिक्रम था उसके गुप्चरों ने बता दिया कि किसी पुरुष से बात कर रही है मीरा तब तुरंद की तुरंद बिक्रम राजा आया और गेट खटकाया और देखा तो वहाँ पर कोई नहीं था केबल सेव का थी मीरा जी की तब उसने कहा किस पुरुष से तुम बात कर रही हो तब मीरा जी ने कहा मैं किसी पुरुष से बात नहीं करती मैं तो परम पुरुष से बात करती हूँ तो जैसे ही मीरा जी ने कहा कि ये देख लो ये हैं मैं इन स से बात कर रही हूं स्री कृष्णे जी की मूर्ती प्रित्मा जैसे ही देखी और उस राणा ने उस प्रित्मा को उठा के जील में फैंक दिया और जैसे ही उस जील में फैंका मीरा जी भी उसी मूर्ती के साथ में उसी जील में कूद गई जैसे ही वो उस जील में कूदी सीधे यहां बिंधावन में आके वो प्रत्मा और मीरा जी निकली तो वही प्रत्मा मीरा जी की बिंधावन में मीरा भाई जी का मंदर है निदवन के पास में सहाजी का मंदर और निदवन का मंदर रादा धामोदर जी का मंदर यह बिरकुल पास-पास में हैं वहीं पर सिरी गिरिधारी गोपाल जो साली ग्राम मीरा जी अपने साथ में लेके आई थी वो आज भी बिंदावन में इस्तित मंदिर में है तो हैमा मालनी जी यहां पर उसी मीरा भाई का रॉल अदा करेंगी और इसी इस्थान पर तेईस तारीक को यहां मोदी जी आकर उसी मीरा भाई की जो करेंगी हैमा मालनी जी मीरा भाई का रूप यहां पर बनाएंगी और अद्बत नित्य करेंगी मीरा जी का बहुत ही अलौकिक दिश्य होगा उसे देखने के लिए देश और बिदेश से भी लोग आ रहे हैं नरिंद्र मोदी जी भी आ रहे हैं योगी जी भी आ रहे हैं और जितने भी पारसद हैं वो सभी लोग इस ब्रज के रज में आके मीरा बाई जी की जन्म इस्थली उनकी जो है जन्म महोत्सव उसका अद्बत आनन्द इस भ्रज छेत्र में लेंगे तो सातियों आप यहां पर देख सकते हैं हमने मीरा बाई जी का जो चरित्र था वो आपको बताया और संपूर जानकारी थी अब जो राजा बिक्रम था उ भी अपने गुपत्चरों को भेजता तो मीरा जी बड़ी ही परेशान हो गई तो एक बार मीरा जी यहां से द्वारका के लिए चली गई जैसे ही द्वारका के लिए गईं तो चारों तरप से इस राजिस्तान में मेबार में अकाल पड़ गया तो वहां के जो सादू संत थ तब मीरा जी ने स्री कृष्ण जी के सामने अपनी बाहें पहला के कह दिया कि मेरा दुनिया से क्या ना आता है मैं दुनिया के लिए नहीं हूँ मैं तो अपने स्री कृष्ण के लिए आई थी और जैसे ही मीरा जी ने स्री कृष्ण जी के सामने ये बात बोली तभी कुछ ही देर में चारों तरफ से हाहाकार हुआ और ऐसा हाहाखार हुआ मंदिर हिलने लगे और चारों तरफ से भूकंप जैसा आने लगा बजलियां तडखने लगी बारस आने लगी और उसी मूरती में स्री कृष्ण जी के दोनों हात खुल गए और मीरा जी उसी मूर्ती में समायत हो गई तब तक जितने भी वो जो पंडित थे वो दोड़े तो दोड़ते दोड़ते केवल एक छोटा सा टुकड़ा उनके पल्लू का उनके हाथ में लगा उसी को लेकर मेवार चले गए और मेवार के राजा उदैसिंग ने उस कपड़े क को अपनी पगड़ी में सिल्वा कर उजा के इस्थान पर रख दिया यह आप यहां पर कर सकते हैं जलेवाओं के दर्सन जो के बहुत ही अद्वत्त हैं और इस मेले में यह मेले की सान होती है तो इसी मेले में का आनंद आपने संपूर लिया ब्रज रज महोत्सभ दो हजार यह तीन बार से यहां पर हमारे ब्रज में लगा हुआ है और हर साल यह इसी समय पर लगवग दस दिन के लिए लगता है और यह महोत्सभ 27 तारीक तक 27 नमंबर 2023 तक यहां पर चलेगा आप भी आएं अगर आप मत्रा बिंदावन आ रहे हैं एकादसी पर आ रहे हैं या की परक्रमा के लिए आ रहे हैं जहां पर भी आप आएं तो इस जरूर जाएं बंद रहता हैं और साम को चार बजे से ही प्रारम को जाती है यहां पर अनियकों त्रीके शुत दुखाने हैं यहां पर हस्त सिलिप की जो कारीगरी यह वह बहुत ही अद्वत है तो सातियों आपने ये वीडियो हमारा अंत तक देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बांके बहारी लाल की जै अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर भी बहुत ही अद्वत गायन चल रहा है जो अपने आप में बहुत ही अद्वत है इसी स्टेज पर नित् मोदी जी उस मीरा बाई जी के अद्वत आनंद लेंगे रादे रादे बाई